हेलो फ्रेंड्स, Denil Classes में आपका स्वागत है। दोस्तों, RAJASTHAN HIGH COURT एलडीसी 19 मार्च पेपर ANSWER KEY देखेंगे, डेढ़ सौ क्वेश्चंस हम कवर करेंगे। तो इसके सभी के आंसर मैं आपको फटाफट बताने वाला हूँ, एक बार आप चेक कर लेना कितने के आंसर बन रहे हैं। देखो ध्यान देना, जैसे मैंने कट ऑफ बताई थी, कट ऑफ का अलग से एक वीडियो बना दूंगा। जिसके पिछले में जैसे मैंने 200 कट ऑफ बताई थी, तो ये मान के चलना इस बार थोड़े ज़्यादा ही नंबर आपको लाने पड़ेंगे। नॉर्मलाइजेशन में नंबर कम किए जाएंगे क्योंकि पेपर पहले वाले से आसान था। तो ध्यान देना, इस बार जिनके 210 प्लस नंबर हैं वो इस बार सेफ रहेंगे। TYPING के बारे में भी एक अलग से वीडियो बना दूंगा, कट ऑफ के बारे में भी एक अलग से वीडियो बना दूंगा, जिससे आपकी चीज़ें और क्लियर हो जाएंगी। अभी सबके आंसर चेक कर लो, सबके मिला लो। हो सकता है दो चार क्वेश्चंस ऐसे हों जिनके आंसर अलग हो, उनके बारे में भी अलग से बात हम करेंगे। बाकी सभी के आंसर आप फटाफट चेक कर लो, लगभग सही सटीक आंसर हम लेकर आए हैं। पहला प्रश्न आपका है कि हम बात करें, हाथ के अंगूठे के ठीक पास की उंगली हेतु उपयुक्त है, तर्जनी बोलते हैं उसको, तर्जनी बोला जाएगा। अगला था कि पर्वत का पर्यायवाची नहीं है, अचला नहीं है, पर्वत का पर्यायवाची अचला नहीं, अचला अवनी धरती को बोलते हैं। असंगत पर्यायवाची शब्द है ईर्ष्या, डाह है, जलन, मनमुटाव, तो मनमुटाव हो जाएगा, मनमुटाव सही उत्तर हो जाएगा। अपने मुंह अपनी प्रशंसा करने वाला वाक्यांश के लिए एक उपयुक्त शब्द है, क्या बोलेंगे उसको? उसको हम आत्मश्लाघी बोलेंगे, आत्मश्लाघी बोला जाएगा। उपयुक्त स्थानापन्न शब्द सही नहीं है, आपको बताना है कौन सा सही नहीं है, इसमें से आपको आंसर उत्तर करना है। इसमें हम बात करें सही आंसर की, मिताहार होना चाहिए। ऑप्शन हम बात करें तीसरा मिताहार होना चाहिए, क्योंकि कम भोजन करने वाला मिताहारी होता है, तो ये आंसर इसका सही होना चाहिए। किस विकल्प में ए का ए का प्रयोग उपसर्ग की भांति नहीं हुआ है? क्वेश्चन नंबर छः की हम बात करेंगे, तो क्वेश्चन नंबर छः का आंसर ऑप्शन सी अनिष्ट होना चाहिए, ऑप्शन सी अनिष्ट, ऑप्शन सी हम बात करेंगे अनिष्ट। अगला आपके लिए कि अशुद्ध अर्थ युक्त अनेकार्थी शब्द है, अशुद्ध अर्थयुक्त अनेकार्थी शब्द ऑप्शन इसमें बात करेंगे स हो जाएगा। कलम लेखनी आम, आम इसमें गलत हो जाता है, इसलिए आंसर तीसरा इसका हो जाएगा। कर्मधारय समास का उदाहरण नहीं है, आसान प्रश्न एकदम, मुख चंद्र ऑप्शन डी सही उत्तर होगा। व्यंजन संधि से निर्मित शब्द नहीं है, रविंद्र नहीं है, रवि प्लस इंद्र रविंद्र दीर्घ संधि है। उपसर्ग रहित शब्द है, इसमें हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर दस, दस में हमारा आंसर ऑप्शन फर्स्ट हम बात करेंगे अंजलि हमारा सही उत्तर सही आंसर होगा। अगला था कि कल शब्द का अर्थ नहीं होता है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, कल शब्द का अर्थ कलम नहीं होता है, ऑप्शन फर्स्ट कल शब्द का अर्थ कलम नहीं होता है। कौन सा शब्द कर के अर्थ से असंबंध है? कर काटा नहीं होता है। बाकी कर हम कई बार देख चुके हैं, कर की हम बात करें, कर हम प्रकाश किरण हाथी सोन सुल काटा नहीं होता है।
समास विग्रह के आधार पर किस समास में कर्मधारय भी और बहुव्रीहि दोनों समास हो सकते हैं? कौन से में हो सकते हैं? पीताम्बर में हो सकते हैं, पीताम्बर में हो सकते हैं। कौन सा शब्द शुद्ध नहीं है? उत्तरोत्तर शुद्ध नहीं है, उत्तरोत्तर, उत्तरोत्तर शुद्ध नहीं है। सही विलोम नहीं है। ऑप्शन क्वेश्चन नंबर पंद्रह, सही विलोम नहीं है, आपको बताना कौन से में सही विलोम नहीं है। तो ऑप्शन इसमें सेकंड उत्तर होना चाहिए, आह्वान पलायन, आह्वान पलायन, दूसरा इसका सही आंसर, सही उत्तर होना चाहिए। किस विकल्प में शब्द युग्म का अर्थ भेद क्रमशः असंगत है? फर्स्ट में ही असंगत है, फर्स्ट इसका सही उत्तर होना है, फर्स्ट में ही असंगत है। पढ़े लिखे लोग भी दुर्भाग्य के कारण मारे मारे फिरते हैं, इस अर्थ के लिए प्रचलित लोकोक्ति पढ़े फारसी बेचे तेल, पढ़े फारसी बेचे तेल, पढ़े फारसी बेचे तेल। जो स्वयं उत्पन्न हुआ हो वाक्यांश के लिए सार्थक शब्द है, जो स्वयं उत्पन्न हुआ हो उसे हम क्या बोलेंगे? उसे स्वयंभू बोलेंगे, स्वयंभू बोलेंगे। इन प्रत्यय से निर्मित शब्द नहीं है, मतिहीन नहीं है, मतिहीन नहीं है। कौन सा शब्द अशुद्ध है? पुनर्रचना अशुद्ध है, पुनर्रचना, पुनर्रचना अशुद्ध है। किस विकल्प में प्र उपसर्ग रहित शब्द भी है? प्र उपसर्ग रहित शब्द भी है। प्रतीक्षा, कहाँ प्रतीक्षा, ये रहा। ऑप्शन डी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। उद्धत उद्धत सुसंगत अर्थ भेद है, सुसंगत पूछा है तो उद्धत मतलब तत्पर प्रचंड, ऑप्शन फर्स्ट सही हो जाएगा, ऑप्शन फर्स्ट सही हो जाएगा। अशुद्ध शब्द है विशिष्ट हो जाएगा। जब आपकी नौकरी लगेगी तब आप लेटर लिखोगे कोर्ट को, तब आएगा विशिष्ट महानगर मजिस्ट्रेट, विशिष्ट आता है वो, विशिष्ट महानगर मजिस्ट्रेट, तो ऑप्शन फर्स्ट सही हो जाएगा। विलोम शब्द नहीं है, जड़ चेतन है, उत्कर्ष अपकर्ष होता है, उत्कर्ष कई बार देख चुके हैं, अपकर्ष होता है। अंक शब्द का अर्थ नहीं होता, अंक का गोद होता है, चिन्ह होता है, धब्बा होता है, गणित नहीं होता, गणित नहीं होता है। किस विकल्प में वाक्यांश के लिए सार्थक शब्द नहीं है? हम बात करें अत्यधिक सुंदर और प्रिय अतिकांत सही है, पूर्व दिशा की प्रातःकालीन लाली करुणा भी सही है, अंगूठी एवं मध्यमा के बीच की अंगुली ये गलत हो जाएगा, अनामिका ये गलत हो जाएगा। वी उपसर्ग का प्रयोग उदाहरण नहीं है, विश्वामित्र नहीं है, विश्वामित्र नहीं है। मनोज मनोग युग्म का सही अर्थ है, मनोज मतलब कामदेव और मनोग मतलब सुंदर, ऑप्शन डी सही उत्तर होगा। ग्रंथ ग्रंथि संस्कृत शब्द का सही अर्थ है, क्वेश्चन नंबर उनतीस की बात करेंगे, इसमें हमारा आंसर होना चाहिए, हम बात करें ऑप्शन ब हमारा सही आंसर सही उत्तर होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर उनतीस ऑप्शन ब पुस्तक और गांठ, टिक लगा देता हूँ, पुस्तक और गांठ होना चाहिए। संधि से निर्मित सही शब्द कौन सा नहीं है? प्रौढ़ नहीं, प्रौढ़ बनता है, अपवाद वाला जो हम देखते हैं कई बार प्रौढ़ होता है।
फिर है कि किसी विकल्प में परस्पर विलोम शब्द नहीं है, कौन से में नहीं है? अवसाद विषाद नहीं है, दोनों पर्यायवाची है, अवसाद विषाद नहीं है। सही विलोम नहीं है, कौन सा सही विलोम नहीं है? क्वेश्चन नंबर हमारा हो जाएगा बत्तीस, सही विलोम नहीं है। हिंसा प्रतिहिंसा, ये हो जाएगा आंसर, हिंसा प्रतिहिंसा, ऑप्शन हमारा सही, इसमें सही आंसर हो जाएगा। अगला देखते हैं, आन प्रत्यय का प्रयोग नहीं हुआ है, कौन से में आन प्रत्यय का प्रयोग नहीं हुआ है? क्वेश्चन नंबर हमारा तैतीस हो जाएगा, कौन से में नहीं हुआ है? गुमान में नहीं हुआ है। आन प्रत्यय का प्रयोग हम बात करेंगे, आन प्रत्यय का प्रयोग नहीं हुआ है, गुमान में नहीं हुआ है। षणमुख का संधि विच्छेद क्या होगा? षट प्लस मुख होगा, षट प्लस मुख, ऑप्शन डी षट प्लस मुख होगा। शुद्ध वाक्य है, वह अपने भाग्य को कोस रहा है। विशिष्ट अतिथियों में निम्नलिखित नाम उल्लेखनीय है। इस बात का स्पष्टीकरण करना आवश्यक है। यह असली गाय का घी है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस शुद्ध पूछा है। हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर पैंतीस में ऑप्शन फर्स्ट शुद्ध होना चाहिए, ऑप्शन फर्स्ट इसमें शुद्ध होना चाहिए। निम्नलिखित में से उपसर्ग रहित शब्द है, कौन सा शब्द है जो उपसर्ग रहित है? क्वेश्चन नंबर छत्तीस, आश्वासन इसका सही उत्तर हो जाएगा। शुद्ध वाक्य नहीं है, देखो इसमें बात करें इसी बहाने हमें दर्शन हो गए, सही है। आपका यह मत ग्राह्य योग्य, ग्राह्य योग्य की आवश्यक नहीं, आपका यह मत ग्राह्य है, तो यही इसका अशुद्ध हो जाएगा ऑप्शन हम बात करें वह सही उत्तर होगा। किस लोकोक्ति का भावार्थ सुसंगत नहीं है? चोर की दाढ़ी में तिनका, तो ऑप्शन फर्स्ट ही इसका आंसर हो जाएगा। अपराधी का निशंक नहीं होता, ऑप्शन फर्स्ट ही इसका सही उत्तर हो जाएगा। मेघ और मेद शब्द युगम का सही अर्थ है। देखो मैं इनको आपको एक्सप्लेन इसलिए भी नहीं कर रहा हूँ क्योंकि एक्सप्लेन कब करते हैं, जब हम स्टडी करते हैं तब करते हैं। यहाँ हमें आंसर मिलाने हैं, केवल आंसर हमें यहाँ मिलाने हैं। तो हम बात करें ऑप्शन तीसरा इसका सही आंसर हो जाएगा। दुर्व्यवहार में कौन सा उपसर्ग प्रयुक्त नहीं हुआ है? बाकी हुए हैं, दूर नहीं हुआ है, दूर नहीं हुआ, बाकी सारे हुए हैं। शुद्ध वाक्य नहीं है, शुद्ध वाक्य नहीं है, इनमें से कौन सा वाक्य है जो शुद्ध नहीं है आपको बताना है क्वेश्चन नंबर इकतालीस में। तो हम बात करें वह विलाप करके रोने लगा, वह विलाप ऑप्शन इसमें सही होना चाहिए। दो तीन क्वेश्चन हो सकते हैं डाउटफुल हो, जल्दी पता लग जाएगा उनका भी, जल्दी हमें बात कर लेंगे। किसी विकल्प में अशुद्ध विलोमता है, ऑप्शन डी इसका सही आंसर होना चाहिए। आपके पहले ही काफ़ी ऋण ले चुके हैं, फिर भी और ऋण लेने का इरादा रखते हैं। याद रखिए, जो जो भीजे कामरी त्यों तो भारी हो। मेरे हिसाब से इसका आंसर तीसरा होना चाहिए, हालांकि कई मैंने देखा कि चौथा भी बता रहे, लेकिन मेरे हिसाब से जहाँ तक मुझे लगता है तीसरा आंसर इसका होना चाहिए।
किस समूह में सभी शब्द पर्यायवाची हैं? ऑप्शन फर्स्ट में ही सारे शब्द पर्यायवाची हैं। भिक्षा, याचक वृत्ति हम बात करेंगे, ऑप्शन फर्स्ट ही इसका सही होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर चौवालीस, ऑप्शन फर्स्ट। अशुद्ध शब्द कौन सा है? पैंतालीस में पूछा है अशुद्ध कौन सा है, तो इसमें अशुद्ध शब्द प्रज्वलित है, प्रज्वलित एक ही जाएगा, प्रज्वलित है। टीका शब्द का अर्थ नहीं होता, तिलक होता है, विशेष गहना होता है, व्याख्या होता है, घमंड नहीं होता, घमंड नहीं होता। किसी शब्द में गार प्रत्यय का प्रयोग नहीं हुआ है? यादगार में हुआ है, मददगार में हुआ है, गुनहगार में हुआ है, सभागार में नहीं हुआ है। किसी विकल्प में मुहावरे का युक्ति युक्त अर्थ नहीं है? देखो इसमें मैं आपसे बात करूं, मेरे अकॉर्डिंग इसका आंसर होना चाहिए छठी का राजा सही है, छाती उमड़ जाना भी सही है। ऑप्शन फर्स्ट और फोर्थ में कंफ्यूजन है, मेरे हिसाब से फर्स्ट ही इसका उत्तर होना चाहिए। पेंदे के बल बैठना, सॉरी फर्स्ट नहीं, मेरे हिसाब से इसका आंसर डी होना चाहिए। इसकी बात करें डी आंसर होना चाहिए। पेट में पाँव होना, छल कपटी होना, डी इसका उत्तर होना चाहिए। निम्नलिखित शब्दों पर विचार कीजिए। विटप, भूधर, द्रुम, पल्लव, किस विकल्प में सभी शब्द वृक्ष के पर्याय हैं? वृक्ष को विटप भी बोलते हैं, द्रुम भी बोलते हैं, तो ऑप्शन डी हो जाएगा, ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा। दारू, दारू का सही अर्थ है दारू, हम बात करेंगे लकड़ी, दारू, शराब, तो ऑप्शन ब हमारा सही आंसर, सही उत्तर होगा।
Question 51, change the following exclamatory sentence into assertive. तो असर्टिव में आपको चेंज करना है। How beautiful is the night, how या व्हाट अगर आते हैं तो जब इसे असर्टिव में चेंज करते हैं तो वेरी का यूज होता है। तो सही उत्तर option 2, the night is very beautiful. Next, choose the correct meaning of the idiom beware of that fellow, he is a wolf in sheep's clothing. तो भेड़िए की शक्ल में भेड़, यानी कि इसका सही उत्तर है ऑप्शन 2 हाइपोक्राइट, पाखंडी या दिखावा करने वाला। नेक्स्ट है filling the blank with the correct option, I dash a play by Pinter. तो देखिए यहाँ पे जो पिंटर है वो एक व्यक्ति का नाम है और पिंटर क्या, पिंटर ने कोई प्ले लिखा होगा, तो इसका सही उत्तर है I am reading. Reading नहीं आएगा, हैव रीडिंग नहीं होगा, तो I am reading a play by Pinter, option A बिल्कुल ठीक है। Choose the correct option of the word, answer the first question before you proceed further. देखिए फर्चर कोई वर्ड नहीं होता है, फर्दर होता है। बिफोर यू प्रोसीड फर्दर यानी आगे की कार्रवाई करने से पहले। Option 1 is correct. Next है choose the correct active transformation of the given passive. There is no shop to be let.
तो इसका सही उत्तर है option one, there is no shop to let. To के बाद में जब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, यहाँ पे जो लेट है वो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, और जब टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है तो पैसिव में टू प्लस बी और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म करते हैं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन वन। नेक्स्ट है the sentence has given broken up into four parts. तो ग्रामेटिकली जो एरर है वो आपको बताना है 56 में। For the young and the motivated in our country is lot of opportunities and promises of meaningful startups. तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन टू। देखिए एक तो या तो लॉट्स ऑफ होता है या अ लॉट ऑफ होता है, एक मिस्टेक तो ये एक ये है, और इज नहीं आएगा यहाँ पे, आर वर्ब का यूज होगा अपॉर्चुनिटीज एंड प्रोमिसेस के कारण, ठीक है। नेक्स्ट है आपको फिलिंग द ब्लैंक्स बताना है। After the French police had successfully used dogs the German authorities to dash of using them. तो आप देखेंगे हमारा जो फर्स्ट सेंटेंस का पार्ट है उसमें हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म है। अगर एक सेंटेंस में हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है तो नेक्स्ट सेंटेंस में पास्ट सिंपल होता है। तो सही उत्तर है ऑप्शन थ्री थॉट। नेक्स्ट है वी ट्राइड एवरी प्लान। तो आपको इसे नेगेटिव में चेंज करना है। तो इसका सही उत्तर है we left no plan untried. हमने कोई भी प्लान ट्राई किए बिना नहीं छोड़ा। अगर अदर ऑप्शन की बात करें तो देखिए every plan was not tried, गलत, क्योंकि हमने तो सारे प्लान ट्राई कर लिए। ट्राइड नॉट एनी प्लान, ये भी गलत है। No plan was tried well, ये भी गलत है। तो ऑप्शन वन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है आपको एक्टिव ट्रांसफॉर्मेशन करना है पैसिव सेंटेंस का। नोटिस वॉज टेकन डाउन, तो वॉज और वर्ब की थर्ड फॉर्म पैसिव में कब आती है? जब एक्टिव में वर्ब की सेकेंड फॉर्म हो। तो इसका सही उत्तर option one, they took down the notice. Next है we had better go said she getting up. तो हैड बेटर क्या है, यहाँ पे एक मॉडल है, तो इसका सही उत्तर option one, she said getting up that they had better go. Modal verb को चेंज नहीं करता है, तो सही उत्तर है ऑप्शन वन। नेक्स्ट है ईडियम फ्रेज का मतलब बताना है आपको। The teacher always player the devil's advocate to provoke discussion in the classroom. तो डेविल्स एडवोकेट का मतलब होता है जो हमेशा काउंटर आर्ग्यूमेंट दे। तो सही उत्तर है ऑप्शन टू, प्रेजेंट है काउंटर आर्ग्यूमेंट, विरोधी दलील देना। नेक्स्ट है choose the word which means the following, compulsory enlistment for military. तो इसके लिए जिस वन वर्ड का यूज होता है वो है कॉन्स्क्रिप्शन। ऑप्शन वन सही है, कॉन्स्क्रिप्शन।
Next, a statement और proposition which is regarded as established, accepted और सेल्फ एविडेंटली ट्रू। इसका सही उत्तर ऑप्शन फोर एक्सियोम। एक्सियोम का मतलब होता है स्वयं सिद्ध, जिसे सिद्ध करने की जरूरत ना हो। प्रोवर्ब का मतलब होता है कहावत, तो सही उत्तर है ऑप्शन फोर एक्सियोम। नेक्स्ट है हिज डैश वॉज गार्डनिंग। तो देखिए इसका सही उत्तर है ऑप्शन टू अवोकेशन। यहाँ पर जो गार्डनिंग है वो मेन व्यवसाय के रूप में नहीं है। अगर मेन व्यवसाय होता तो वोकेशन होता, लेकिन यहाँ पे उप व्यवसाय एक शौकिया तौर पर है, हॉबी की तरह है, इसलिए सही उत्तर होगा ऑप्शन टू अवोकेशन। नेक्स्ट है choose the antonym of the word complex. तो कॉम्प्लेक्स का मतलब होता है जटिल, तो इसका करेक्ट एंटोनिम हो गया simple. Option four simple correct option है इसका। Fill in the blank choosing the correct tense from form from the given option. I dash to call on you yesterday evening but it rain. तो मैं तुम्हें कॉल कल कॉल कर रहा था बट बारिश हो रही थी। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन टू वॉज गोइंग। तो I was going to call you on yesterday. Next है choose the correct sentence from the following. तो इसका सही उत्तर ऑप्शन टू। देखिए रियलाइज का मतलब तो होता है किसी को एहसास दिलाना, रिपीट, रिपीट मतलब वापस दोहराना, रिले का मतलब होता है विश्वास करना, तो rely chiefly on your own efforts, अपने जो एफर्ट्स हैं उन पे रिले करें, तो ऑप्शन टू बिल्कुल सही है। Which of the following is not a synonym of the word attractive. Attractive का मतलब होता है आकर्षक, तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन थर्ड रिपल्सिव। रिपल्सिव का मतलब होता है किसी से घृणा करना, घृणास्पद। नेक्स्ट है आपको इनडायरेक्ट फॉर्म बताना है। He said oh I agree, तो ओ I agree, I agree है यानी कि प्रेजेंट इंडेफिनेट है, तो पास्ट इंडेफिनेट होना चाहिए, यानी वर्ब की सेकंड फॉर्म आनी चाहिए। तो इसका सही उत्तर है option one, he said understandingly that he agreed. Option second और थर्ड तो गलत हो गए और फोर के अंदर वॉज आ गया इसलिए वो गलत हो गया, तो ऑप्शन वन बिल्कुल ठीक है। Pick the correct option which transforms the following affirmative sentence to negative. तो नेगेटिव में बदलना है। Where there is smoke there is fire, तो जहाँ फायर होती है वहाँ स्मोक होता है, तो इसका सही उत्तर option two, there is no smoke without fire, यानी कि जहाँ पे बिना आग के धुआँ नहीं होता, तो ऑप्शन टू बिल्कुल सही है। Filling the blank, he dash many examples to support his argument. तो उसने अपने आर्ग्यूमेंट को सपोर्ट करने के लिए बहुत सारे एग्जाम्पल कहीं से लिए थे, तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन टू साइटेड। साइटेड का मतलब होता है उद्धरण, कहीं से कुछ लेना, अंश लेना।
नेक्स्ट है change into negative. Well made movies always entertain. तो well made movies do not entertain. अब हमें कहा क्या गया है कि जो वेल मेड अच्छी बनी हुई मूवीज होती है वो हमेशा एंटरटेन करती है। तो पहला तो गलत हो गया क्योंकि वो मतलब ही चेंज कर रहा है सेंटेंस का। सेकंड भी नहीं होगा, अनवेल मूवीज ऑलवेज एंटरटेन, ये भी गलत हो गया। Well made movies always entertain not आ गया, इसलिए गलत हो गया। सही उत्तर option 4, well made movies never fail to entertain, कभी भी वो एंटरटेन करने में फेल नहीं होती है। तो सही उत्तर है option 4। Priyanka was married to Robert, correct active बताना है। तो जब पैसिव में वर्ब वॉज के साथ में वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है तो एक्टिव में वर्ब की सेकंड फॉर्म आएगी। तो सही उत्तर option 1, Robert married Priyanka. Next है filling the blank with correct preposition. He will remain dash home until he is tested. तो सही उत्तर option 2, at, he will remain at home. Next है the sun dash during the day, universal truth है तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, तो the sun shines during the day. Next है filling the blank with the suitable article. I have dash breakfast at eight o'clock. तो याद रखिएगा जब भी मील्स की बात आती है, ब्रेकफास्ट लंच डिनर, तो इनके साथ में कोई आर्टिकल यूज नहीं होता है। ऑप्शन 3 बिल्कुल सही है, नो आर्टिकल रिक्वायर्ड। नेक्स्ट है filling the blank with correct option, dash you and dash I was selected. तो ऑप्शन 1 वैसे ही कैंसिल हो गया, नीदर इधर नहीं होता है, ईदर नॉर भी नहीं होता है, नीदर और भी नहीं होता है। तो सही उत्तर है ऑप्शन 2, नीदर और nor, neither you nor I was selected. Next है when we were on holiday we spend too dash money. तो मनी अनकाउंटेबल नाउन है तो उसके साथ में मच का यूज होगा, मच अनकाउंटेबल नाउन के साथ यूज होती है। तो इसका सही उत्तर है option 2, much money. Choose the word which with incorrect prefix miss. तो देखिए मिस फायर होता है, मिस जज भी होता है, मिसअंडरस्टैंड भी होता है, लेकिन मिसलाइक नहीं होता है, डिसलाइक होता है। तो option 1 is correct, mislike. From the following option choose the correct phrase to fill in the blank. The owner of the house dash and gave us a bed for the night when our car broke down. तो जब हमारी कार खराब हो गई थी तो जो हाउस के ओनर थे उन्होंने हमें अंदर ले लिया। तो took us in, option 1 is correct, took us in, अंदर ले लिया। He said Mohan when is the next train. तो इसका सही उत्तर है option 1, he asked Mohan when the next train was. तो आपको कल बताया था कि जब डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में बदलते हैं तो इंट्रोगेटिव सेंटेंस को सिंपल में करते हैं। तो ऑप्शन थर्ड गलत हो गया, ऑप्शन सेकंड भी गलत है, option 1 is correct, he asked Mohan when the next train was. Next है he dash wait long as the next candidate was, next candidate was only a few minutes late. तो इसका सही उत्तर है option 1, didn't have to.
A remedy for all disease, तो इसको पेनिसिया कहते हैं, ऑप्शन 3 बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है choose the option that best explains the underline idiom या phrase. To throw down the glove mean. तो देखिए to throw down the glove means का मतलब होता है किसी को कोई चैलेंज देना, तो सही उत्तर option 4 to give a challenge. Transformation करना है सेंटेंस का असर्टिव में, could you give me a hand with this, तो इसका सही उत्तर होगा option 2 he asked me to give him a hand. आपको इंट्रोगेटिव था उसे असर्टिव में बदलना था। नेक्स्ट है our first impression of dash is the most lasting. तो जो हमारा फर्स्ट इंप्रेशन है, तो देखिए यहाँ पर एक जो इंप्रेशन की बात हो रही है वो किसी वस्तु के इंप्रेशन की बात हो रही है, तो सही उत्तर है option 4 our most impression of objects is the most lasting. Next है choose the correct option to fill in the blank. She is proud that she dash stardom. तो सही उत्तर option 1 हैज अचीव्ड, अचीव कर लिया, प्राउड करती है जो उसने अचीव कर लिया, क्या कर लिया, स्टारडम, तो हैज अचीव्ड आएगा। नेक्स्ट है the sentence has been broken 4 part, तो आपको ग्रामेटिकली एरर किसमें ये बताना है, तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन 3। देखिए हु, हु के बाद में वेंट, कंप्लीट इंसेन, इंसेन है एडजेक्टिव और एडजेक्टिव से पहले उसे कॉम्प्लीमेंट करने के लिए एडवर्ब का यूज होता है, तो कंप्लीट एडवर्ब नहीं है, इसे एडवर्ब बनाने के लिए कंप्लीटली करना पड़ेगा, तो ऑप्शन 3 बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है choose the correct option, rice is the dash food of the Bengalis. तो इसका सही उत्तर ऑप्शन 1, जो राइस है वो बंगालीज का मुख्य या प्रधान भोजन है, तो प्रिंसिपल सही है ऑप्शन 1। और जो नेक्स्ट प्रिंसिपल है उसका मतलब होता है सिद्धांत। Synonym of the word bliss, bliss का मतलब होता है बहुत खुशी, हैप्पीनेस, तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन 2 हैप्पी। आपको सिनोनिम बताना है टॉकेटिव, टॉकेटिव यानी कि बहुत बोलने वाला, तो ऑप्शन 1 सही है गैरुलस। नेक्स्ट है आई एम योर्स सिंसियरली, तो इसका सही उत्तर है option 1 yours sincerely, apostrophe का यूज नहीं होगा, ऑप्शन 1 बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट है it was rather dash fair that I alone was asked to report early for the morning. तो देखिए ऑप्शन 2 बिल्कुल सही है, अनफेयर होगा, फेयर के पहले जो सब प्रीफिक्स यूज होता है वो अन होगा।
यहाँ पे फोटोग्राफ है, फोटोग्राफिक यूज होगा, एक सफिक्स का यूज होगा, ऑप्शन टू बिल्कुल सही है। The prime minister invited each member of the cabinet to state his views. तो आपको करेक्ट पैसिव बनाना है, तो ऑप्शन टू सही होगा, क्योंकि जो हमारा सेंटेंस है उसमें वर्ब की सेकंड फॉर्म है, यानी कि पास्ट इंडेफिनेट है, तो हम उसे वॉज और वर्ब की थर्ड फॉर्म लगा के चेंज कर देंगे। तो each member of the cabinet was invited by the prime minister to state his views. Next है choose the word which means the following. One who comes as a settler into a foreign country. तो जो फॉरेन कंट्री में जाके बस जाए तो उसे कहते हैं इमिग्रेंट। ऑप्शन वन बिल्कुल सही है। 97 है select the right prefix for the word usual. तो यूजुअल के साथ में अनयूजुअल यूज होता है, तो ऑप्शन फोर बिल्कुल सही है, अनयूजुअल। नेक्स्ट है आइकॉन। आइकॉन के साथ में कौन सा सफिक्स यूज होगा? तो आपको पता ही है ऑप्शन वन आइकॉनिक होता है, आईसी। करेक्ट सेंटेंस बताना है, तो ऑप्शन वन बिल्कुल सही है, नोबडी लिव्स फॉर एवर, कोई हमेशा के लिए जिंदा नहीं रहता, तो ऑप्शन वन बिल्कुल सही है। करेक्ट आर्टिकल बताना है, dash English have manage to hold on to their tradition. तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन फोर द। देखिए वैसे तो लैंग्वेजेस के साथ में आर्टिकल का यूज नहीं होता है, लेकिन यहाँ पर इंग्लिश के बाद में हैव है, तो द इंग्लिश का मतलब हो गया अंग्रेज, ब्रिटिशर्स के लिए ये वर्ड यूज हुआ है, तो सही उत्तर है ऑप्शन फोर।
जीके की बात करें, फटाफट जीके के क्वेश्चंस देखेंगे। वर्ष 2022 में इनमें से किस हस्ती को पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया? जीके के जिसने Denil Classes से पढ़ी है आराम से 40 से नीचे रुकेगा ही नहीं, वो 40 प्लस करके ही आएगा। विपिन रावत। पृथ्वीराज चौहान की पत्नी का नाम बता दो, संयोगिता, कई बार कर चुके हैं। सवाई मानसिंह अभ्यारण्य सवाई माधोपुर अभ्यारण्य में बता चुका हूँ। कौन सा जिला है? आठ जिलों से सीमा लगती है, हजारों बार किया हुआ है, पाली उत्तर होगा। 2023 में पाकिस्तान का प्रधानमंत्री कौन था? शहबाज शरीफ थे। वटीसोल मिट्टी हाड़ौती क्षेत्र में, तो वटीसोल वाला कोटा बूंदी झालावाड़ बारह। रणकपुर का जैन मंदिर पाली में मथाई नदी के किनारे जैन श्रेष्ठी धर्मक शाह ने जिसका निर्माण करवाया था, हजारों बार देखा है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला, स्टूडेंट जल्दबाजी में, काफ़ी जल्दबाजी में जैसलमेर आंसर टिका के आए हैं, गलत आंसर है, कच्छ सही आंसर इसका होगा। किस मेले को आदिवासियों का कुंभ कह, कहा जाता है? हजारों बार जब आदिवासियों का कुंभ आता है तो एक बात बोलता हूँ, आदिवासियों का कुंभ कुंभ बेणेश्वर धाम नेवटापुरा डूंगरपुर माघ पूर्णिमा को जहाँ मेला लगता है। ये बातें कई बार बोलता हूँ और इस बात के दो प्रश्न बने आपके। खड़ताल, हम बात करें खड़ताल वाद्य यंत्र, खड़ताल वाद्य यंत्र सूची फर्स्ट को सेकंड से मिलान करना है। तो इसमें बात करें ईसरदा बांध सवाई माधोपुर में है, पहले में गए होगा तो पहले में गए कहाँ दे रखा है, इसमें दे रखा है, और तो किसी में दे ही नहीं रखा, वैसे आसान हो गया। पीछे आग बांध अपने आप हम बात करें जोधपुर हो जाएगा। फिर हम बात करेंगे सई बांध, हम बात करें उदयपुर हो जाएगा, और छापरवाड़ा बांध जोध हम बात करेंगे जयपुर हो जाएगा। छापरवाड़ा बांध, एक सेकंड, हाँ सही है सही है, छापरवाड़ा बांध जयपुर हो जाएगा। ऑप्शन ड डैम छापरवाड़ा बांध जयपुर हो जाएगा और सई बांध उदयपुर हो जाएगा। सही है सही है, ऑप्शन तीसरा ही होगा। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कल ही की क्लास में बताया था, हेग नीदरलैंड, कल ही की क्लास में आपको बताया था। भारत के किस राज्य में सबसे बड़ा हेलीकॉप्टर कारखाना खोला गया है? कर्नाटक में खोला गया, कर्नाटक। अरावली जिला निम्न में से किस राज्य में स्थित है? गुजरात, कच्छ, बनासकांठा, साबरकांठा, अरावली, महिसागर, दाहोद। कच्छ, बनासकांठा, साबरकांठा, अरावली, महिसागर, दाहोद। जनवरी 2023 में स्काउट गाइड राष्ट्रीय जम्बूरी का आयोजन किस स्थान पर किया गया? कहाँ किया गया? रोहट में किया गया, रोहट पाली में किया गया। भारत किस देश के साथ सबसे लंबी स्थलीय सीमा साझा करता है? बांग्लादेश के साथ करता है, चार हज़ार छियानवे बांग्लादेश के साथ। कल ही के वीडियो में बताया, बांग्लादेश के साथ करता है। पाक जलडमरू मध्य किन दो देशों के मध्य स्थित है? करंट अफेयर वाली क्लास का क्वेश्चन, भारत और श्रीलंका के मध्य स्थित है, भारत और श्रीलंका। पंडित शिव कुमार शर्मा जिनका निधन मई 2022 में हुआ, कौन सा वाद्य यंत्र था? संतूर था, संतूर था, संतूर वाद्य यंत्र था। निम्न में से कौन से क्षेत्र का विलय एकीकरण की प्रक्रिया में राजस्थान में नहीं हुआ था? मेवात का नहीं हुआ था, मेवात। दूधवा खारा किसान आंदोलन किस राज्य से संबंधित है? दूधवा खारा बीकानेर, दूधवा खारा बीकानेर। भारतवर्ष में निम्न में से किस खनिज की 90% से अधिक आपूर्ति राजस्थान करता है? कौन से खनिज की करता है? जिप्सम की करता है, जिप्सम की करता है, जिप्सम की करता है। पीथल और पाथल किस कवि की रचना है? कन्हैयालाल सेठिया की रचना पीथल और पाथल, कन्हैयालाल सेठिया, पीथल और पाथल। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम में, एक सींग वाले गेंडों के लिए प्रसिद्ध काजीरंगा असम। अग्निपथ स्कीम किससे संबंधित है? सेना में भर्ती से संबंधित है। फिर है कि भारत का प्रथम चौबीस गुणा सात सौर ऊर्जा ग्राम किस किसे घोषित किया? मोढेरा गुजरात को घोषित किया। आज का जो पेपर आया है उसमें से Denil Classes के स्टूडेंट 40 से कम तो रुकने ही वाले नहीं है, 40 प्लस स्कोर तो करेंगे ही करेंगे। किस राज्यसभा की विधानसभा में देश का प्रथम डिजिटल संग्रहालय तैयार किया गया? राजस्थान की में किया गया था, राजस्थान। गिरिडीह कोयला खनन क्षेत्र स्थित है, गिरिडीह कोयला खनन क्षेत्र झारखंड में स्थित है, झारखंड में स्थित है। दस्तावेजों को डिजिटल फॉर्म में रखने के लिए भारत सरकार की ऐप का नाम डिजी लॉकर है, डिजी लॉकर।
हाल ही में स्मारक घोषित मानगढ़ धाम, अच्छे से कवर करवाया था मैंने आपको एक क्वेश्चन। मानगढ़ कहाँ? बांसवाड़ा, मानगढ़ बांसवाड़ा में है। अंडर 19 महिला T twenty cricket world cup 2023 की विजेता भारतीय टीम की कप्तान कौन थी? इनकी कप्तान तो शेफाली वर्मा थी, शेफाली वर्मा थी। सलादीपुर सीकर में कौन से खनिज का उत्खनन किया जाता है? पाइराइट्स का किया जाता है, पाइराइट्स का किया जाता है। जयसिंह को मिर्जा राजा की उपाधि, कई बार बताता हूँ, जयसिंह को मिर्जा राजा की उपाधि शाहजहां, सवाई जयसिंह को सवाई की उपाधि औरंगजेब। सब ही गढ़ा शिरोमणि अति ही ऊंचो जान, अनड़ पहाड़ा ऊपरे जबरो गढ़ जोधान। यह उक्ति किस किले के बारे में प्रसिद्ध है? यह क्या उक्ति तो जो जोधान की बात करें, मेहरानगढ़ का किला, मेहरानगढ़ का किला जो आपको बताता हूँ, मेहरानगढ़ का किला जोधपुर में है, चिड़िया टूंक की पहाड़ी पर स्थित है। ऑप्शन इसका हम बात करेंगे तीसरा मेहरानगढ़। चंबल की सहायक बनास ही है, काफ़ी आसान प्रश्न, चंबल की सहायक बनास नदी है। वर्तमान में राजस्थान की कार्यपालिका के प्रमुख कौन होगा? राज्यपाल होगा, कलराज मिश्र राज्यपाल हैं। भारतीय फिल्म आरआरआर के गीत नाटू नाटू के, मोबाइल की बैटरी कम है, नाटू नाटू को कौन सा प्रतिष्ठित पुरस्कार प्राप्त हुआ है? गोल्डन ग्लोब अवार्ड प्राप्त हुआ, गोल्डन ग्लोब अवार्ड प्राप्त हुआ है। अजमेर की प्रसिद्ध दरगाह किससे संबंधित है? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती से संबंधित है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेथ द्वितीय की मृत्यु के बाद किसे उनका उत्तराधिकारी घोषित किया गया? चार्ल्स तृतीय को किया गया, चार्ल्स तृतीय। राजस्थान के किस स्थान से जियो की 5G सेवा प्रारंभ की गई? हम बात करें राजस्थान में नाथ द्वारा से की गई थी, नाथ द्वारा राजसमंद। बूंदी के प्रसिद्ध किले तारागढ़ का निर्माण किसके द्वारा? बूंदी में हाड़ा, हाड़ौती, कोटा बूंदी, झालावाड़ बारा, तो बरसिंह हाड़ा। वर्तमान में भारत के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन है? अभी कल परसों ही आपको बताया था, लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान है, अनिल चौहान है। द्रौपदी मुर्मू कहाँ की राज्यपाल? झारखंड की राज्यपाल, झारखंड की राज्यपाल रह चुकी है। कौन सा नृत्य राजस्थान से संबंध नहीं रखता है? कालबेलिया रखता है, गेर रखता है, घूमर रखता है, झूमर नहीं रखता है। राजस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री, दिमाग नहीं लगाना, हीरालाल शास्त्री उत्तर करना है। पिछली क्लास में बताया था, हीरालाल शास्त्री उत्तर कर देना। हालांकि मैंने तो बहुत अच्छे से डिटेल से बताया था, इसका आंसर हीरालाल शास्त्री हो जाएगा। बेणेश्वर मेला माघ पूर्णिमा को, नेवटापुरा गांव डूंगरपुर। आर्य समाज द्वारा वैदिक यंत्रालय कहाँ स्थापित किया गया था? अजमेर में स्थापित किया गया था, अजमेर। भारत में सबसे पहले सूर्यास्त, जहाँ सूर्योदय सबसे पहले वहीं सूर्यास्त भी सबसे पहले अरुणाचल प्रदेश में होता है, अरुणाचल प्रदेश। भारत में किस राज्य में रबड़ का उत्पादन सबसे अधिक होता है? रबड़ की बात करें सबसे अधिक उत्पादन रबड़ का केरल, रबड़ केरल।
जारवा जनजाति निम्न में से कहाँ पाई जाती है? अंडमान निकोबार वाला क्षेत्र है, वहाँ पे काफ़ी ये क्वेश्चन इंपोर्टेंट था, अंडमान निकोबार, ऑप्शन द. राजस्थान राज्य खान एवं खनिज लिमिटेड की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? उन्नीस सौ चौहत्तर में की गई थी, उन्नीस सौ चौहत्तर में की गई थी, आपको ध्यान रखना है। हिंदी इंग्लिश जीके फटाफट मैंने आपको आंसर बता दिया, आंसर मिला लेना, ज़्यादा तो दिक्कत नहीं होगी, दो चार क्वेश्चंस इधर उधर हो सकते हैं, जैसे मान लो दो चार क्वेश्चंस के आंसर हो सकते हैं, तो बाकी दिक्कत नहीं होगी, जल्दी आपकी ANSWER KEY भी आ जाएगी। हो सकता है कि एक दो दिन में ही आपकी ANSWER KEY आ जाए, ज़्यादा समय नहीं लगे। इस पेपर में जिन भी स्टूडेंट के 210 प्लस बन रहे हैं, अभी तो बता रहा हूँ आपको, नॉर्मली जिनके भी 210 प्लस बन रहे हैं वो TYPING शुरू कर सकते हैं, 210 प्लस वाले कर सकते हैं। जनरल वालों का हो सकता है 215-20 तक भी हो, बाकी 210 वाले आप TYPING शुरू कर दो। लगभग हो सकता है 15-20 दिन में ही आपके TYPING का रिजल्ट आ जाए, पेपर का रिजल्ट आ जाए। तो अभी भी आपको TYPING शुरू कर देनी है, बाद में इतना समय नहीं मिल पाता। उसमें मुझे कई स्टूडेंट कमेंट करते हैं, बार बार पूछ रहे हैं Denil TYPING CLASSES के बारे में, डिटेल से वीडियो बना दूंगा, आज ही कट ऑफ का वीडियो भी मिल जाएगा आपको। धन्यवाद।